वक्त की बढ़ती रप्तार औरोगों की संख्या से क्या आप हैं हैरान सेहत की परशानियों से क्या आप हैं निराश तो हेल्थ लाइन लेकर आया है तमाम बिमारियों के अनसुल छे राज तो पाई अपने सवालों के जवाब मेरे यानी मनिशा के साथ O&N News के खास पेशकस हेल्थ लाइन के साथ अच्छी सेहत कौन नहीं चाहता आज के दौर में हर व्यक्ति खुद को फिट रखने के लिए हर संभ़ प्रयास कर रहा है ताकि वो बिमारियों से दूर रहे पर आने वाला पल किस ने देखा है कब कौन सा रोग किस व्यक्ति को लग जाये ये कौन जानता है पर इन आने वाली समस्याओं के प्रती सतर्क जरूर रहा जा सकता है इसलिए ONN News आपकी स्वास्त के देखभाल और चिकित्सक के उचित परामर्श के लिए एक स्पेशल प्रोग्राम लेकर आता है जिसका नाम है Healthline इस कारक्रम के माध्यम से लोगों को उनकी स्वास्त समंदी समस्याओं का समाधान मिल जाता है तो आज के इस स्पेशल प्रोग्राम में हम बात करेंगे ब्रेन ट्यूमर के बारे में आम तोर पर ऐसा माना जाता है कि ब्रेन ट्यूमर का शुरुवात में पता नहीं चल पाता इस कारण इसके इलाज में लापरवाही हो जाती है पर ऐसा नहीं है अन्य बीमारियों की तरह ब्रेंट यूमर के भी कुछ लक्षण होते हैं तो आईए ब्रेंट यूमर पर और भी विस्तार से चर्चा करते हैं हम हिमाशु कृष्णा से जो की MBBS, MS में Gold Middleist हैं KGMU से SGPGI में ये MCH Neurosurgery विभाग में कारेरत हैं साथ ही मुंबई के KGM होस्पिटल से इन्होंने Micro Neurosurgery में fellowship किया है डॉक्टर हिमाशु कृष्णा जी ने सिर्जेरलेंड के दावोस शहर और साउथ कोरिया की यूनिरस्टी सुंक्यू कौन से Advanced Spine Course भी किया है वर्दुमान में ही कंसल्टेंट और Neurosurgeon है लखनो हेल्थ सिटी ट्रामा सेंटर और सुपर स्पैसिलिटी हॉस्पिटल विजय खंड गोमती नगर और दिव्यानी Neuro Maternity Clinic B1-45 सेक्टर जे अलिगंज में तो आई लेते हैं ब्रेन ट्यूमर के बारे में और भी अधिक जानकारी डॉक्टर हिमानशू कृष्णा जी से नवश्कार आप देख रहे हैं ओने न्यूस का खास कारिक्रम हेल्थ लाइन और मैं हूँ आपके साथ अबन पतान How अभी आपको पता है की हमारे ने न्यूस्ब इक खास कारिक्रम चलता है जिसका नाम हैंहें में ऊह मुप्र यह जैनेक्ड करेश्न के पास जनसे हम जानेंगी कि ब्रेन ट्यूमर क्या होता है अगर बात की जाए निसान के अंदर अगर brain tumor हो जाता है तो क्या कुछ उसका उपचार है और किस तरीके से मरीजों को वो उपचार करते हैं सर पहले तो हमारे कारिकरम बहुत-बहुत होगत है Thank you Sir पहले तो आपसे ही जाना चाहेंगे कि brain tumor क्या होता है और किस तरीके से इसके पहचान की जाती है नम्रशकार, मैं Dr. Himanshu Krishna, मैं एक consultant neurosurgeon हूँ और लगबग last 20 years से neurosurgical problems, diseases उनसे deal करता आ रहा हूँ, उनको operate करता आ रहा हूँ. Neurosurgery, basically, brain और spine संबंदित जो problems हैं, उनसे deal करती है. और आज जो एक wish है, जिसके बारे में हम चाहते हैं कि हमारी population, हमारी जनता को थोड़ा उसके बारे में घ्यान मिले, वो हम लोग ने brain tumor से संबंदित कुछ information देनी के कोशिश करी है. Brain tumors मतलब जो tumors brain के area को occupy कर रहे हैं, उनको हम brain tumors बोलते हैं. जिस area में होती है तो उसका नाम दे देते हैं. जैसे brain में हैं तो वो brain tumor, spine में हैं तो spine tumor. इसी प्रकार से brain tumors अपने आप में एक separate entity हैं, जो की 2-3% cases में देखे गए हैं, अलग-अलग age groups में, अलग-अलग तरीकों से. अब brain tumors कैसे पता चलते हैं, obviously आजकल की technological advances में हमें CT scans, MRIs, हमाँ आपस advanced techniques हैं, जिनसे की हम brain को scan करते हैं, और tumors या कोई भी extra tissue अगर brain में होता है, तो उसका जानकारी मिलता है. और उसका उक्चार उसके बाद decide किया जाता है कि क्या है और किस चीज़ की आवशक्ता है. नार्मली ये जो tumors होते हैं, वो अपने आप खुद ही बताते हैं, अलग-अलग तरीके symptoms के form में. हमारा brain हमारे शरीर के हर पार्ट को control करता है, तो कोई भी चीज जो की brain के tissue के लावा है, उससे extra है, वो उन नसों को दबाती है, उन नसों पे pressure डालती है, तो जो हिससे उस area से control होते हैं, उन पे effect आता है, उन पे कमजोरी आता है. किस प्रकार से हो सकता है, जैसे लगातार बढ़ता हुआ सर का दर्थ, सर का दर्थ जिसके साथ उल्टी अगर आतने लग जाए, किसी इनसान का sense कम होने लग जाए, बेहोशी आए, मिर्गी के दौरें आए, किसी एक तरफ हाथ-पैर के कमजोरी आए, जिसको हम fallage या paralysis बोल कुछ cases में brain tumor भी निकल के आते हैं, सर अगर लक्षण और उसके निदान के बात की जाए, तो किस तरीके से उसका निदान क्या जा सकता है, और लक्षणों कि आपने कुछ दिर पहले ही बात करी, तो कुछ और लक्षण भी हो सकते हैं brain tumor भी ब्रॉडली स्पीकिंग, मोटे जो लक्षण जैसे मैंने पहले भी बताया, वो या तो दबाव संबंदित हो सकते हैं, मतलब नस्पे अगर दबाव हो तो हो जाएगा या नस्पे सूजन आए, अगर नस्पे दबाव आता है, तो जैसे evident है, उस हिस्से को नस्पे कंट्रोल कर रही है, उसमें कमजोरी आना जिसको फालिज या पैरलेसिस बोलते हैं, ये चीज़ हाथ और पैर में भी हो सकती है, ये चीज़ सुनने में भी हो सकती है, ये चीज़ देखने में भी हो सकती है, क्योंकि देखने की नस अलग है, सुनने की नस अलग है, चेहरे का पैरलेसिस हो सकता है, बोलने का पैरलेस स्लो होती जाती है वो बेहोशी की तरफ जाता रहता है तो इन लक्षणों से हमें पता चल सकता है कुछ केसिस में हमने देखा है जैसे लगातार बढ़ता हुआ सर का दर्फ जिसके साथ उल्टी आ जाती है ये भी अपने आप में कभी-कभी ट्यूमर्स के तरफ इंडिकेट करता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हर सर्द के दर्फ से हम परशान हो जाएं और वो ट्यूमर को डिनोट करें जब स्कैन कराते हैं तब ही हमें इसके बारे में पता चलता है कुछ केसिस में मिर्गी के दौरे खाली पेशिंट मिर्गी के दौरे आया स्कैन कराया तो उसको ब्रेंट ट्यूमर था पता चलता ट्यूमर शब्द खाली जो कैंसर वाले ट्यूमर्स हैं उसके लिए नहीं है एक किसी भी पकार की गांट हो सकती है ये खून की नलियां जो होती हैं, बलड वैसल्स जिसको बोलते हैं, उनके गुच्छे भी हो सकते हैं, वो भी एक फॉर्म आफ ट्यूमर ही है प्रेजेंटेशन्स जो मैंने बताएं वैसे ही रहते हैं सर अगर निदान की बात की जाए, जो प्रिक्रिया है क्या कुछ प्रिक्रिया होती है निदान के हो denk मतलब surgical excision, surgically उसको excise कर दें, बाकी नसों को बचाते हुए, तो that is the permanent solution, that is the main treatment जो की best तरीके से उस चीज़ को treat कर सकता है. कभी-कभी कुछ cases में इतना जादा पहला हुआ tumor होता है, उसके अंच इतने जादा चिपके हुए होते हैं, कि एक बार में पूरा नहीं निकल सकता है. तो उसको staged procedures के जरीए हमें दो या तीन बार में कभी-कभी निकालने की जरूरत पड़ती है. कुछ tumors जो की cancer का रूप ले लेते हैं, उसमें operations के बाद radiation therapy या chemotherapy इसका use किया जाता है, and depending upon कि किस grade का cancer है, किस grade का tumor है, उसकी इनसान की life expectancy या overall prognosis determined होती है. Sir, अगर इलाज की बात की जाए, तो इलाज के दौरान किन बातों के जादा एक चिकितसक अपने माइंड में लेकर के चलता है, कि हम उसका इलाज कर रहे हैं, उसके surgery करने जा रहे हैं, तो किन चीजों को अपने दिमाग में रग करके उसके surgery कर रहे हैं? वैसे, as a rule, surgical surgery का जो नियम होता है, that is maximum possible removal of the problem, मतलब जो अगर tumor है, तो कोशिश होता है कि 100% हम tumor को excise कर दे, लेकिन जैसा आपने अच्छा सवाल पूछा, कभी-कभी जैसा मैंने बोला कि वो इतना पहला हुआ होता है, कि एक stage में नहीं निकल सकता, तो then, then we follow the dictum कि अगर survival, First thing is, कि patient को किसी भी तरीके का life का नुकसान नहीं होना चाहिए, या कोई और add-on problem ना दे हो, किसी भी अंग में अगर weakness है, तो वो permanent paralysis ना हो जाए, अगर weakness नहीं थी, तो नहीं कोई paralysis या weakness ना आ जाए, इन चीजों का विशेश दिहान रखा जाता है, कि जो स्थिती है, उससे खराब ना, अगर जरूत पड़े, तो हम हो सकता है, दो महीने बाद आकर फिर से कर दे, इनसान अगर ठीक रहेगा, तो वो चीज फिर से करी जा सकती है, बजाए इसके कि उसको हम इस stage पे ले आएं, कि वो किसी like, उसकी quality of life ही खराब हो जाए, तो ये चीज बहुत important है treatment के कि quality of life patient का ये maintain रहना चाहिए, मेरा भी अगला सवाल यही था, कि chances कितने होते हैं, अगर आपने एक surgery करी है, ट्यूमर को पूरी तरीके से आपने निकाल दिया है, उसको वापस से, आपने देखा कि वो पूरी तरीके से ठीक है, chances कि अगर बात की जाए, रिपीट होने के, त chances कई चीजों पे determined होता है, mainly location and दूसरा type of tumor, brain की कुछ locations ऐसी हैं, जहाँ पे हमारे को safety margins जादा मिल जाते हैं, तो वहाँ पे हम almost 100% removal कर सकते हैं tumor का, without causing added damage to the patient and to the brain, तो उसमें recurrence के chances practically nil हो जाते हैं, कुछ locations ऐसी होती हैं, जहाँ पे अगर छोड़ना पड़ेगा, तो जाहिर सी बात है, कुछ time बात वो आएगा, अब, कितना percent में वापस आएगा, या दूसरा सवाल होता है कि कितने time में वापस आएगा, वो determined होता है tumor characteristics में, tumor benign है, या locally invasive है, या cancerous है, ये शब medical terms हैं, लेकि कैंसर का कोई लक्षर नहीं है, locally invasive का मतलब हुआ कि, कैंसर नहीं है, लेकिन उस tumor की characteristics ऐसी है कि वो अपने आजू-बाजू के nerves में चिपकेगा, उसके अंदर फैलेगा, तो ऐसी चीजों को हम एक बार में नहीं निकाल सकते हैं, उसमें उसको दुबारा वो अगर बढ़ता ह बढ़ने की जो अवदी है, वो again fix नहीं रहती है, अगर low grade tumors हैं, तो वो कहो 5 साल, 10 साल, 15 साल बाद बढ़ें, जैसे ऐसे grade 1 to 4, 4 grade is highest grade, जो highest grade के tumors होते हैं, उनका life expectancy भी कम होता है, और वापस आने की शमता, almost 80% tumor, 6 से 15 महीने में वापस आ जाएगा, जो high grade के cancer वाले tumors होते हैं बहुत एहम जानकारी है, जिस सरीके साथ ने बताया कि tumor का इलाज तो संभा हो है, लेकिन उसके chances भी कही न कहीं जादा है, तो एक बार आपना सर उसका इलाज कर दिया, उसका operate कर दिया, फिर एक certain period of time के लिए का diet chart कुछ maintain की जाती है, जैसा मैंने बताया था कि tumor की characteristics से ही uncancerous tumors हैं, वो patients करीब-करीब अपनी normal life 100% तरीके से जी सकते हैं, कुछ 6-8 हफतों के बाद, 5-4 माईने के बाद, हम उनसे यही कहते हैं कि भाया, आप भूल जाओगी, आपको कोई problem भी थी, lead a normal life, खाना, पानी, exercise, work, office work, just lead a normal life, कोई ऐसा restrictions नहीं होता, वैसे भी किसी भी brain tumor स is always necessary, because चाहे वो surgical treatment हो, चाहे रेडियेशन हो, या chemotherapy हो, body का resistance अच्छा होना चाहिए, इन सब चीजों को एक तरीके से overpower या जहल पाने के लिए, तो diet definitely has a good role, an important role, restrictions as such नहीं होते हैं, किसी भी चीज़ के, अगर patient का overall medical condition ही बहुत frail या weak है, जाहिर सी बात है, उन में complications, उन में side effects जादा होंगे, and precautions, dietary controls, physiotherapies, mobilizations, यह mobilization उतला जितना जल्दी हम patient को चला सके, जितना उसका chest का exercise करा सके, तो यह चीज़ें उनके life को, quality of life को better कर देते हैं, उनके life expectancy पे भी कही ना कहीं positive effect आते हैं. Sir, हमारी चैनल के महादेम से क्या कुछ सुझाव या कुछ सला अपने patients को या उन लोगों को देना चाहेंगी जो इस बीमारी से ग्रसित हैं और शायद उनको अभी तक इसके बारे में जानकारी ही नहीं है? Most likely अगर जैसे brain tumor अगर हम कहते हैं, तो brain tumor जो पेड़ी नहीं है, जो पेड़ी नहीं है.